Hello friends, welcome to my channel study with Shilpi. Friends, हम लोग UGC NET exam geography, TGT, PGT geography and all upcoming geography exams की तैयारी कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे तुर्की में क्यों आते हैं इतने भूकंप। फ्रेंड्स, यह टॉपिक हमारी ज्योग्राफी से रिलेटेड है और हमें पता होना चाहिए कि भूकंप क्या होता है और भूकंप आने के क्या कारण होते हैं। इसके साथ ही हमें यह भी पता होना चाहिए कि तुर्की में इतने भूकंप क्यों आते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, आज हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आज का हमारा टॉपिक है तुर्की में क्यों आते हैं इतने भूकंप। सबसे पहले हम जानेंगे कि भूकंप होता क्या है। भूकंप पृथ्वी के आंतरिक एवं बाहरी दबाव बलों के कारण ऊर्जा का निष्कासन होता है, जिसके कारण तरंगों की उत्पत्ति होती है जो सभी दिशाओं में फैलकर पृथ्वी पर कंपन उत्पन्न करती हैं। इसे ही भूकंप यानी अर्थक्वेक कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि पृथ्वी के आंतरिक एवं बाहरी दबाव बलों के कारण ऊर्जा का निष्कासन होता है, जिसके कारण तरंगों की उत्पत्ति होती है। फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि भूकंपीय तरंगें तीन प्रकार की होती हैं। पी यानी प्राथमिक तरंगे, एस यानी द्वितीयक तरंगे और एल यानी कि धरातली तरंगे। और जब इन तरंगों की उत्पत्ति होती है तो ये तरंगे सभी दिशाओं में फैलकर पृथ्वी पर कंपन उत्पन्न करती हैं, इसी को भूकंप कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, आसान भाषा में भूकंप का अर्थ है पृथ्वी का कंपन। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर हम सरल शब्दों में कहें कि भूकंप क्या होता है तो भू यानी कि पृथ्वी और कंप यानी कि कंपन, यानी पृथ्वी का कंपन ही भूकंप कहलाता है और कंपन का मतलब होता है पृथ्वी का हिलना। ठीक है फ्रेंड्स, तो भूकंप का आसान भाषा में अर्थ है पृथ्वी का कंपन या पृथ्वी का हिलना। नेक्स्ट पॉइंट है तुर्की में भूकंप आने के कारण। तुर्की में बार बार भूकंप आने का कारण टेक्टोनिक प्लेट्स हैं। लगभग आठ करोड़ की आबादी वाला देश चार टेक्टोनिक प्लेटों पर बसा है और एक प्लेट के हिलने से भी पूरा क्षेत्र जोरदार झटके महसूस करता है। तुर्की का सबसे बड़ा हिस्सा एनातोलियन प्लेट पर बसा है, जो दो प्रमुख प्लेटों यूरेशियन प्लेट और अफ्रीकी प्लेट और एक छोटी प्लेट अरेबियन प्लेट के बीच स्थित है। अफ्रीकी और अरब प्लेटें जैसे ही शिफ्ट होती हैं, पूरा तुर्की जोर से कांपने लगता है।
ठीक है फ्रेंड्स, तो तुर्की में बार बार भूकंप आने का जो मेन कारण है वह है टेक्टोनिक प्लेट। फ्रेंड्स, आपको पता होना चाहिए कि टेक्टोनिक प्लेट्स क्या होती हैं। इसके पहले हम यह भी जान लेते हैं कि प्लेट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग टुजो विल्सन ने किया था और प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत मार्गन महोदय के द्वारा दिया गया था। अब हम जानते हैं कि प्लेट क्या होती हैं। फ्रेंड्स, पृथ्वी की आंतरिक संरचना को तीन भागों में बांटा गया है। Number one crust, number two mantle और नंबर थ्री कोर। फ्रेंड्स, पृथ्वी की जो सबसे बाहरी परत है जिसको हम भूपर्पटी कहते हैं, यह कई खंडों में विभक्त है और इन्हीं खंडों या टुकड़ों को हम प्लेट्स कहते हैं और ये प्लेटें मेंटल के ऊपरी सतह पर तैर रही हैं। फ्रेंड्स, जब ये प्लेटें एक स्थान से दूसरे स्थान पर शिफ्ट होती हैं तो उस क्षेत्र में कंपन उत्पन्न होने लगता है और इसी कंपन को भूकंप कहते हैं। इसीलिए फ्रेंड्स, तुर्की में बार-बार भूकंप आने का कारण टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, क्योंकि फ्रेंड्स तुर्की चार टेक्टोनिक प्लेटों पर बसा हुआ है और तुर्की का सबसे बड़ा हिस्सा एनातोलियन प्लेट पर बसा है, जो दो प्रमुख प्लेटों यूरेशियन प्लेट और अफ्रीकी प्लेट और एक छोटी प्लेट अरेबियन प्लेट के बीच स्थित है। अफ्रीकी और अरब प्लेटें जैसे ही शिफ्ट होती हैं तुर्की में भूकंप उत्पन्न हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो आपको समझ में आ गया होगा कि तुर्की में भूकंप आने का मेन कारण टेक्टोनिक प्लेट है, क्योंकि तुर्की चार प्लेटों पर स्थित है तो अगर एक भी प्लेट हिलती है तो तुर्की में भूकंप के जोरदार झटके महसूस किए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है विभिन्न रिक्टर स्केलों पर भूकंप। फ्रेंड्स, भूकंप की तीव्रता का मापन रिक्टर स्केल के द्वारा किया जाता है और हमें रिक्टर स्केल से ही पता चलता है कि भूकंप कितनी तीव्रता का था। तो अब हम यहाँ पर यही पढ़ेंगे कि कितनी तीव्रता वाले भूकंप से क्या प्रभाव पड़ता है, जिसमें सबसे पहला है रिक्टर स्केल के अनुसार 2.0 की तीव्रता से कम वाले भूकंपीय झटकों की संख्या रोजाना लगभग 8000 होती है, जो इंसान को महसूस ही नहीं होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि रिक्टर स्केल के अनुसार जो 2.0 की तीव्रता से कम वाले भूकंपीय झटके आते हैं वह रोजाना लगभग 8000 आते हैं, लेकिन वह इंसानों को महसूस बिल्कुल भी नहीं होते हैं। नेक्स्ट है 2.0 से 2.9 की तीव्रता वाले लगभग 1000 झटके रोजाना दर्ज किए जाते हैं, लेकिन आमतौर पर ये भी महसूस नहीं होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो 2.0 से 2.9 की तीव्रता वाले लगभग 1000 झटके रोजाना दर्ज किए जाते हैं, लेकिन यह झटके भी आमतौर पर महसूस नहीं होते हैं। नेक्स्ट है रिक्टर स्केल पर 3.0 से 3.9 की तीव्रता वाले भूकंपीय झटके साल में लगभग 49,000 बार दर्ज किए जाते हैं, जो अक्सर महसूस नहीं होते हैं, लेकिन कभी-कभार ये नुकसान कर देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हमने पढ़ा कि दो दशमलव जीरो, दो दशमलव जीरो से दो दशमलव नौ, तीन दशमलव जीरो से लेकर तीन दशमलव नौ की तीव्रता वाले भूकंपीय झटके जो कि हमें महसूस नहीं होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है चार दशमलव जीरो से चार दशमलव नौ की तीव्रता वाले भूकंप साल में लगभग बासठ सौ बार दर्ज किए जाते हैं। इस वेग वाले भूकंप से थरथराहट महसूस होती है और कई बार नुकसान भी हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस पॉइंट को भी याद रखना है कि चार दशमलव जीरो से चार दशमलव नौ की तीव्रता वाले भूकंप से कभी-कभी नुकसान हो जाता है और इस तीव्रता वाले भूकंप से थरथराहट महसूस होती है। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, पाँच दशमलव जीरो से पाँच दशमलव नौ तक का भूकंप एक छोटे क्षेत्र में स्थित कमजोर मकानों को जबरदस्त नुकसान पहुंचाता है, जो साल में लगभग आठ सौ बार महसूस होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि पाँच दशमलव जीरो से पाँच दशमलव नौ तक का भूकंप एक छोटे क्षेत्र में स्थित कमजोर मकानों को नुकसान पहुंचाता है और जो साल में लगभग आठ सौ बार महसूस होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है छह दशमलव जीरो से छह दशमलव नौ की तीव्रता वाला भूकंप साल में लगभग एक सौ बीस बार दर्ज किया जाता है और यह काफ़ी घातक साबित हो सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो छह दशमलव जीरो से छह दशमलव नौ तक की तीव्रता वाला भूकंप घातक साबित हो सकता है। नेक्स्ट है सात दशमलव जीरो से सात दशमलव नौ तक की तीव्रता का भूकंप एक बड़े क्षेत्र में भारी तबाही मचा सकता है और जो एक साल में लगभग अठारह बार दर्ज किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप याद रखेंगे कि सात दशमलव जीरो से सात दशमलव नौ तक की तीव्रता का भूकंप एक बड़े क्षेत्र में भारी तबाही मचा सकता है, जो कि साल में लगभग अठारह बार दर्ज किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है रिक्टर स्केल पर आठ दशमलव जीरो से आठ दशमलव नौ तक की तीव्रता वाला भूकंपीय झटका सैकड़ों किलोमीटर के क्षेत्र में भीषण तबाही मचा सकता है, जो साल में एकाध बार महसूस होता है। फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि आठ दशमलव जीरो से आठ दशमलव नौ तक की तीव्रता वाला भूकंप साल में एक या दो बार ही आता है, लेकिन यह भूकंप भीषण तबाही मचा देता है। नेक्स्ट पॉइंट है नौ दशमलव जीरो से नौ दशमलव नौ तक के पैमाने का भूकंप हजारों किलोमीटर क्षेत्र में तबाही मचा सकता है, जो बीस साल में लगभग एक बार आता है। और दूसरी ओर दस दशमलव जीरो या इससे अधिक का भूकंप आज तक महसूस नहीं किया गया है। फ्रेंड्स, आपको याद रखना है क्योंकि ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि नौ दशमलव जीरो से नौ दशमलव नौ तक के पैमाने का भूकंप हजारों किलोमीटर के क्षेत्र में तबाही मचा सकता है, जो बीस साल में लगभग एक बार ही आता है।
और फ्रेंड्स, इसके अलावा यह पॉइंट भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि 10.0 या इससे अधिक का भूकंप आज तक महसूस नहीं किया गया है। आपसे पूछा जा सकता है कि कितनी तीव्रता तक का भूकंप आज तक महसूस नहीं किया गया है, तो अब आप याद रखेंगे कि 10.0 से अधिक की तीव्रता वाला भूकंप आज तक महसूस नहीं किया गया है। तो फ्रेंड्स, ये थे रिक्टर स्केल के अनुसार भूकंपों की तीव्रता और उनके प्रभाव। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने जाना कि तुर्की में बार-बार भूकंप क्यों आते हैं, जिसका कारण था प्लेट टेक्टोनिक, क्योंकि तुर्की चार प्लेटों में स्थित है, इसीलिए तुर्की में बार-बार भूकंप आते हैं। इसके साथ ही हमने जाना कि भूकंप क्या होता है, भूकंप पृथ्वी का कंपन होता है। साथ ही हमने जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक था कि रिक्टर स्केल के अनुसार भूकंप की तीव्रता और उस तीव्रता का क्या प्रभाव होता है, यह भी जाना। फ्रेंड्स, कई बार एग्जाम में एक साइड रिक्टर स्केल की तीव्रता दे देते हैं और दूसरे साइड उसका प्रभाव दे देते हैं और आपको उसका मिलान करना पड़ता है। और फ्रेंड्स, अभी पिछले एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, एक साइड तीव्रता और एक साइड उसका प्रभाव, और फिर कह दिया गया था कि इसका मिलान करें। इसलिए फ्रेंड्स, ये टॉपिक आपके आगे आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.